गुजरात में चुनाव Congress और BJP के खिलाफ नहीं थी। Congress एक तरफ, आम आदमी पार्टी, एमआईएम और BJP एक तरफ। आम आदमी पार्टी और एमआईएम गुजरात में Congress BJP के इनफॉर्मल घटक दल थे। कुछ फॉर्मल घटक दल होते हैं, कुछ इनफॉर्मल घटक दल भी होते हैं। ये गुजरात में ये इनफॉर्मल घटक दल है। और ओवैसी की भूमिका हमारे राजनीति में अभी साफ हो गई है। किसी भी राज्य में Congress का वोट काटो और वो सीधा BJP के प्रोत्साहन से Congress का वोट काटते हैं। बिहार में काटा है, महाराष्ट्र में काटा है, यूपी में काटा है और अभी गुजरात में काटा है। मैंने कहा, साफ कहा, हमारे लोकल लीडरशिप, हमारे लोकल लीडरशिप, हमारे लोकल लीडरशिप में बहुत कमियां रही, हमारे प्रचार में कमियां जरूर दिखाई दी। पर मैं एक बात कह दूं, ये एक संदर्भ में हुआ है। एक डर और भय का वातावरण पैदा किया गुजरात में। कई लोग वोट नहीं दे पाए, वोटर सप्रेशन हुआ और जो लोग हमेशा Congress को वोट दिया करते थे, या वोट देने नहीं आए या वोट एमआईएम या आम आदमी पार्टी को दिया, ये भी सही है। तो इसीलिए मैंने कहा कि ये दो पार्टियां BJP के इशारे से गुजरात के चुनाव लड़ रहे थे। विधानसभा के लिए कितना भी प्रचार केंद्रीय नेता करें, केंद्रीय व्यक्ति करें, अल्टीमेटली लोग स्थानीय लीडरशिप को देखते हैं। और गुजरात में कमियां रही हैं और उसको हमें देखना पड़ेगा, सुधारना पड़ेगा, क्योंकि 2017 के चुनाव को अगर आप देखें, Congress का प्रदर्शन शानदार प्रदर्शन था। अगर हम सूरत में अच्छे करते, हमारी सरकार भी बन जाती 2017 में। 2017 और 2022 के बीच में जो कमजोरियां आई हैं, हमें उस पर गहरा चिंतन करना, उनकी उसकी समीक्षा करना है। पर 27% वोट शेयर से वापस 38 या 40% आना एक चुनावी कार्यकाल में हो सकता है। 10-15 साल नहीं लगते हैं, 10-15 साल लगते हैं 10% से 35% जाना। पर 27% से 38% या 40% जाना आप 5 साल में कर सकते हो। और मैं आज भी कहता हूं, अगले चुनाव में आप देखेंगे हमारा वोट शेयर वापस 40% आएगा।
delhi ncr की हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें अपना पसंदीदा चैनल tv9 delhi ncr। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक। फेसबुक पर हमें सर्च करें at the rate TV nine Delhi N C R. वहीं ट्विटर पर हमें फॉलो करें at the rate TV nine Delhi N C R पर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करने के लिए सर्च करें at the rate TV nine Delhi N C R.